सबसे पहले बात करते हैं इंटर कॉंटिनेंटल कप के बारे में सो इंडियन नेशनल टीम के हैड़ कोच मिस्टर मनलो मार्केस ने रिसेंटली टियो आए को एक इंटेवु दिया है विफॉर दी टूर्नामेंट्स कीक उफ जहां पे दो तीन चीज उन्होंने काफी इंटरेस साल से अपते टिम के लिए सिलेक्ट हो रहे हो डीजलंट्र मेटर आपको प्रहुंस के थूरू अपनी वर्त को प्रूव करना पड़ेगा आपको अपको अपनी कि तरूर करता हूं तो यह एक अच्छी चीज उन्होंने की है पहले ही अपनी मिटिंग में प्लेयरों के साथ क्लियर कट मैसेस देखें क्योंकि इगोस्ट्री मेंच के अंडर हम सब को बताए कि कुछ प्लेयर ऐसे सिनेर प्लेयर थे कि जो अंटेचबल बन चुके थे चाहिए वो प्रफ़ॉंस दे ना दे खेले रेगुलर खेले ना खेले कोई फरक नहीं पड़ता था लेकिन वो लगा इन प्रिपरेशन के बारे में उन्होंने बोला कि 93rd FIFA रेंग टीम हमारे से काफी आगे है लेकिन इंडिया बीड़ते हैं तो यह confidence उन्होंने अपने प्लेयरों के उपर दिखाया है कि वहीं सीरिया को टेक वान कर सकते हैं तीसरी चीज़ उन्होंने बोली जो नेक्स्ट ये इन प्रिपरेशन के बारे में लेकिन अब उसके बारे में बात करते हैं तो हिंदूसरन टाइम्स ने रिपोर्ट किया है कि जो एफफ ने इगोर्स टिमेच को कॉंट्राक दिया था और उसमें जो गलती की थी कि वहीं कोई भी एक्जिट क्लोज या फिर टर्मिनेट क्लोज नहीं रखा था और उसके चलते हम सब को पताई कि उनको उनका जो रिमेनिंग कॉंट्राक है उसकी भी सेलेरी पे करनी पड़ सकती है तो वही सेम गलती उन्होंने मनोलो मार्केस के को बीच में चाहता है तो उनको उनके दो साल की सेलेरी देनी पड़ेगी यहां पर उनकी वर से दिमांड रखी जाएगी कोई भी बंदा होगा वो अपना जो कोंट्राक है अपनी जो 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 वह तो सेफ करना चाता है वह तो आपके उपर डिपेंड़ेगी आप किस तरह से नेगोशेट करते हो आप कौन से टर्मस में यहां पर सामने वाले बंदे को कन्विस कर पाते हो तो अगें एफफ आप सबको दिखी रहा है कि किस तरह का मैनेजमेंट है यही लोग थे जो दो महीने पहले बोड़ रह रहे हैं और मनुलो मार्केस लेट अच्छा ही करें आपको दो साल के पहले यहां पर उसको सेख करना पड़े अगर फिर से आपके पास फाइनेंशल क्यावलती की डिफिगल्टीज आएगी तो इस आपके क्या ओपिनियन ने इसके बारे में भी बाता देना अब बात करते ह कोलकता डार्वी के बारे में जो की आज खेला जाने वाला है यूपी के लखनों में साम साड़े च्छे वजे मैच खेला जाएगा चीफ फिनिश्टर कप इसको नाम दिया गया है प्रमोशनल मैच है और दोनों की जो रिजर्व साइड है वो खेलेगी इस मैच को आप इस स्टेट में कोलकता के जो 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 जायंट है वो यहां पर भीड़ रहे है तो एक थोड़ा सा हाई प्रमोशन तो होगा बट लेट सी कितने लोग मैच देखने आते हैं किस तरह का मैच रेता है वो देखना काफ़ी इंटरसिंग होगा कोलकता दार्वी की बात करी है तो म बीच मैच में यहां पर सब्सेटूट कर दिया गया था तो उनकी इंजरी का यह अपडेट आ रहा है कि उनको थोड़ा सा सीरियस इंजरी है एं तीन विक के लिए वो आउट है इसका मतलब है कि जो आएसल का ओपनिंग मैच है अगेंस्ट मॉंबाइ सिटी वो डेफिनेट खबर आ रही है कि जिस तरह से होती है उसमें कई ना कई काफी ज़्यादा एक फेवरिटिजम या फिर एक ब्याइंड देखने को मिलेगा जिस तरह के वह फॉरेनर साइन कर रहे हैं एलिक से ही उनके मुस्ट मुस्ट ऑदी फॉरेनर्स आ रहे है पहले ब्रेंडन हमिल थे पेतरा तोस्ते उसके वाद जैसन क्यूमिक्स को लाए तो एलिक के प्लेयरों को ही क्यों ला रहे है जबकि उस पेसे में आपको अगर स्काउटिंग अच्छा करोगे तो बहतरीन आपको आफ्रिकन साउथ अमेरिकन या फिर एवन यूरोप के प्लेयर भी मिल सकते हैं तो क क्लब के जो ओनर से क्या वो इस चीज़ों को देख पाते हैं क्योंकि आप कितना भी पैसा करो अगर राइट जगा पर स्पेंड नहीं करोगे तो आपको उसनके रिजल्ट नहीं मिल ले वाले तो यह तो बिल्कुल सही बात है तो जिस तरह का यहां पर मार्केट स्पेंड म में बताएगा जरूर उसके बात करते हैं हिद्रावाद FC के बारे में तो फाइनली उनके जो अब एक्स ओनर बन चुके है वरुन त्रिपुरा नेनी उन्होंने कल सोचल मीडिया पर जो फेरवल मैसेज है वो रिगारिंग क्लब यहां पर अपनी बाते रखी चाहां पर उन और उन्होंने जो नए ओनर से जिंदाल ग्रूप उनको भी कॉंग्रेचुलेट किया सो अब सारी चीज़े ओफिशल हो चुकि है बीसी जिंदाल ग्रूप ने टेक ओवर कर लिया है और डिशाइनिंग्स भी यहां पर होने लगी है और बहुत जल्द यहां पर फिफा बेन तो ही रहेंगे बीच में सायद उसके बाद फोरेंट कोच की अपविमेट हो सकती है वह देखना काफी इंटरसिंग बन जाएगा तेन यहां पर कुछ दो तीन और अपडेट है आएसल में वह है कि मुंबई सिटी एफसी ने चांगते को अपना नया केप्टन अनौंस कर द दूसरी साइड एफसी गोवा ने साहिल तवरा को साइन कर लिया है सो साहिल तवरा अगें इन टुदी मार्केस टीम जो की पहले हैं उनके एंडर खेल चुके हैं इंटरसिंग साइनिंग गूट से यहां पर साहिल तवरा के पास वह यूरोप में खेलने का भी थोड़ा से एंड अच्छे अब प्लेयर बन चुके तो मार्लो मार्केस के एंडर फिर से अपना जो फो में परफॉंस है वह एक्सल कर सकते हैं उसके लावा चन्ना एपसी ने अपनी जो अवे किट है उसको भी अन्विल कर दिया है सो चन्ना एपसी इस सेजन इसल में कैसा परफॉंस बताएगा लेकिन उन्होंने जो अपनी तीनों किट है या फिर अपनी थर्ड किट हो उसमें जबरदस काम किया है एंड सिक्सपाइश ने बैतरी जर्सी उनके लिए डिजाइन किया है सब्सक्राइब बात करते हैं बिहार में बने नए स्पोर्ट कोंप्लेक्स के बारे में जो की राजकीर में बना है एंड जर्स थी फॉर्स्ट स्पोर्ट अकेडमी एंड स्पोर्ट उनिवर्सिटी इन बिहार जहां पे 24 डिफरंट स्पोर्ट के यहां पे ट्रेनिंग स्टेडियम्स एंड सारी जो फैसलिटी से बनाई गई गई है जिसमें वन ओप देम इस ओब भी ज्यादा बच्चे इस तरह के जो फैसलिटी से उसका यूटिलाइजाशन करके हमें वहां से भी टेलेंट मिले सो दर्स गूट फिंग फोर बिहार जो की टोटल 90 अकर में बना है पूरा कॉंप्लेक्स एंड साथ सो पचास करोड का कोस्ट आया है एंड बिहार गवर्मे झाल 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 झाल